अगर आप क्रियेटिव क्लाउड अडोब क्रियेटिव क्लाउड के मेंबर है या अडोब फोटोशोप का सी सी का लेटेस्ट वर्जिन आपके पास है तो आपको एक बहुत ही अच्छी खुश फबरी सुनाने वाला हूँ आपने अभी थमदल देखा होगा वीडियो का और आप वीडियो पर आगे हैं आपको थोड़ा सा पता तो होगा कि मैं पिक्सल के बारे में बात करने जा रहा हूं कि इस तरह से यह जो एक सिंपली मेरे पास फोटा मैं उसको थोड़ा सा जूम किया है और आप देख रहे हैं क एक बिडियो बहुत ज़ակदा लंबा नियका भूला एक फास बताऊंगा एक लेडिस टेक नोलगी ठीक है ची उसके लिए आपको सिंपली अपने प्रिफरेश सिसम्म कर ना है और यहां पर टेकनोल 2020 में चाना है श्रहिण आप एपर यह आपतिक्र नहीं होगा आपने इन बहुत ही ज्यादा सिम्पल के यहां पर आपके पास आटमेटिक आ रहा होगा आपने री सेंपल के उपर क्यां पर चैक लगाना है और प्रिजर्ब डिटेल टू पॉइंट जीरो के उपर क्लिक करके इसको सेलेक्ट कर लेना है अब इससे क्या होगा यह 500 पिक्सल का हमारा इम कर लोगाइज के उपर जो जैसे हम पहले इम इदीकसा आइस बड़ा करते रहें तो सहनी अगर में 500 से करना था नंग ठीक है तो कि कुछ इस तरह से पिक्सल जो आ वो कुछ इस तरह से आते हैं यह आप देख़ çıkar कि कि बिक्सल जो है वो वह पोट्ट यहाँ ब्लार्र सय या बहुत ही खराब सा बन जाता है अभी मैं ने अंडू किया है अब मैं दोबारा इमेज में साइज में जा रहा हूं और अभी आप देखेगा एक मैजिक के फाइव हंडेड मार पास वेड़ते है क्योंकि मैंने अंडू कर लिया था भी यहां पर हम प्रिजर्ब डिटेर 2.0 प यहां पर आपको बैस्ट लग रहा है वहां पर आप में ले जाकर रोके करना है कि आई थिंग कि इप्टी इस बैस्पर में अभी आप देखेंगे मच बैटर बहुत ही ज्यादा बेहतर लग रहा है दूसरे इमिज से तो यह लेटेस्ट टेकनोलोजी अडॉब ने दी है क् लेटेस्ट वर्जिन्स सिसी इस्तमाल करने वालों के लिए तो आप भी इससे थोड़ा बहुत फायदा उठाइए आपके जो पिक्सल फटी वाली फोटोज्व में डालिए पिक्सल बढ़ाईए एडिट कीजिए और सोचल मेडिया पर डालिए मज़ा लीजिए तो यह दो झालिए